Hey what's up guys, welcome to the complete web development course, जहां पर हम HTML, CSS और Javascript के कंसेप्ट्स को बिगनर से लेकर एडवांस लेवल तक पढ़ रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं इमेजेस के बारे में। इससे पहले हमने देखा था पैराग्राफ्स और हेडिंग किस तरीके से काम करती है और हमने ऐसी कुछ वेबसाइट बना ली थी। हम अपनी ब्लॉकचेन websites को क्लोन करना चाह रहे थे, राइट। यहाँ पर लेकिन ये इमेज भी है और आप देखोगे मोस्ट ऑफ द websites आज की डेट में इंटरनेट के ऊपर इमेजेस कंटेन करती हैं, जिससे कि रीडेबिलिटी बढ़ सके। वो कहते हैं ना कि एक हज़ार वर्ड से ज़्यादा वैल्यू होती है कि इमेज की, ऐसा कुछ। तो हाँ, ऐसा है भी। आप लोगों की इमेज जो होते हैं वो मल्टीपल चीज़ें शो कर देते हैं आपकी वेबसाइट के अंदर और इमेजेस से आप लोगों की वेबसाइट बहुत सुंदर लगती है। तो इमेजेस को जानना बहुत ज़रूरी होता है। एक और इंपॉर्टेंट चीज़, इस वाली Playlist को भी Bookmark कर लेना है हमें, सो that कभी भी ये Playlist मिस ना हो जाए। हमारे ब्राउजर के अंदर ऊपर ही रहेगी ये, आपको यहाँ पर ये दिखती रहेगी, जिससे आप इजीली एक्सेस कर सकते हो। वन टू थ्री फोर इसके अंदर वीडियोस आते जा रही हैं। और साथ ही साथ अपने चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ना बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी ऑन कर लेना है, जिससे कि सारी सारी नोटिफिकेशन आए, कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग मिस ना कर दो। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस चल रही हैं। अब जरा आगे कंटिन्यू करते हैं। तो इमेजेस को अगर आप लोगों को HTML के अंदर लोड करना है तो उसके लिए हमारे पास होता है I M G image tag, ठीक है। इसके अंदर I M G tag होता है जिसकी हेल्प से आप लोग इमेजेस को लोड कर सकते हो। इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट एट्रीब्यूट्स भी होते हैं। एक हमारे पास सोर्स एट्रीब्यूट होता है, एक हमारे पास ऑल्ट एट्रीब्यूट होता है, विड्थ होता है, हाइट होता है, और भी डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, फेच प्रायोरिटी, और हम देखेंगे रिस्पॉन्सिव इमेजेस को बनाने के लिए कौन कौन से एट्रीब्यूट होते हैं, बट वो आगे देखेंगे। पहले ये मोस्ट बेसिक एट्रीब्यूट्स की बात कर लेते हैं। सोर्स एट्रीब्यूट की हेल्प से आप लोग बता सकते हो कि इस इमेज का पाथ क्या है। आपकी इमेज हो सकता है लोकली आपके लैपटॉप में स्टोर्ड हो, या फिर आप कोई इमेज इंटरनेट के ऊपर से भी डाल सकते हो। अभी हम दोनों के एग्जाम्पल देख रहे होंगे। ऑल्ट बेसिकली बताता है कि इस इमेज के लिए ऑल्टरनेटिव टेक्स्ट क्या है। कभी गलती से अगर आप लोगों की इमेज लोड नहीं होती है तो उस टाइम पर ये ऑल्टरनेट टेक्स्ट जो है वो लोड हो जाता है। तो इसकी भी बहुत इंपॉर्टेंस होती है, अभी हम इसको भी समझेंगे। And then width and height, ये आप लोगों की विड्थ और हाइट बताने के काम में आते हैं कि आपकी इमेज की विड्थ कितनी होनी चाहिए और हाइट कितनी होनी चाहिए। इन सभी को एक्शन में देखते हैं। तो इसके लिए आते हैं अपने ब्लॉकचेन विकी के ऊपर। इस वेबसाइट को हम क्लोन करने का ट्राई कर रहे थे, आपको याद होगा यहाँ पर हमने काफ़ी हद तक सक्सेस भी पा ली थी। और मैंने आप लोगों को एक होमवर्क दिया था कि आप लोग नीचे की चीज़ों को भी क्लोन करने का ट्राई करो, इमेजेस को छोड़ के, because images तो हम आज पढ़ने वाले हैं। उसके बाद आप मल्टीपल चीज़ों और भी क्लोन कर पाओगे। तो इमेजेस के लिए अगर हमें ये इमेज लोड करनी है तो इस इमेज को अगर हम राइट क्लिक करेंगे ना तो हम इसका इमेज एड्रेस कॉपी कर सकते हैं, कॉपी इमेज एड्रेस। और इसको अगर मैं यहाँ पर ब्राउजर में पेश करूँगा तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये इमेज लोड हो जा रही है। तो इस वाली इमेज को मुझे डालना है अपनी इस वेबसाइट के अंदर। तो उसके लिए हमें करना क्या है, अपने कोड में आना है और यहाँ पर हमें डिसाइड करना है कि इस इमेज को हमें दिखाना कहाँ पर है। अगर आप मेन वेबसाइट पर देखोगे तो इमेज आपकी इस नीचे वाले पैराग्राफ के साथ अलाइन हो रखी है, यहाँ पर देख रहे हो। तो हमारी वेबसाइट के अंदर अभी आप देखोगे तो एक एच वन टैग है, देन एच आर है, देन कुछ पैराग्राफ्स हैं, एंड देन ये वाला मेन पैराग्राफ है। इस पैराग्राफ के साइड में वो इमेज है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, इस पैराग्राफ के जस्ट नीचे यहाँ पर मैं अपनी इमेज डालूंगा। तो इमेज के लिए होता है हमारे पास इमेज टैग, मैं लिखूंगा I M G और मैं अगर हिट करूँगा टैब तो यहाँ पर देख रहे हो अपने आप ही बाय डिफ़ॉल्ट मेरे पास सोर्स आ गया है और ऑल्ट आ गया है। तो ये दोनों बेसिकली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, हर इमेज टैग के अंदर आपको ये दोनों के दोनों डालने ही चाहिए, सो दैट सारे के सारे ब्राउजर्स के अंदर आपकी इमेजेस आराम से लोड हो पाएँ। तो ये इसीलिए मोस्ट बेसिक होते हैं, एमेट ने बाय डिफॉल्ट ये दे रखे हैं। एक और चीज़ नोट करने वाली है कि इमेज टैग भी आपका एम्प्टी टैग होता है, और एम्प्टी टैग आई थिंक आप लोगों को अब तक पता चल गया होगा, जरा सोचो, हम्म, काफ़ी अच्छे से गैस कर लिया आप लोगों ने। एम्प्टी टैग बेसिकली वो होता है जिसके अंदर कोई भी एंडिंग टैग नहीं होता है। एक चीज़ आप और भी नोटिस कर रहे होगे, यहाँ पर ही कुछ कुछ ग्रीन ग्रीन आ रहा है। एक्चुअली इस फोल्डर को अब मैंने एक गिट की रिपोजिटरी बना दिया है, ठीक है, गिट की लोकल रिपोजिटरी, सो दैट आप लोगों को एक कोड अवेलेबल होता रहे जो कि हमारे टेलीग्राम पर डलते आ रहा है। तो इसीलिए यहाँ पर ये मेरे को सारे सारे अनस्टेज्ड चेंजेस दिखा रहा है। गिट का ये तरीका होता है विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर दिखाने का, तो इसकी टेंशन मत लेना क्या हो रहा है। अब जरा बात करते हैं सोर्स की। इस सोर्स के अंदर मैं अपने उस यूआरएल को पेस्ट करने वाला हूँ, तो ये मेरा वो यूआरएल है। कमांड पे होल्ड करके अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा ना, कमांड या फिर कंट्रोल पर क्लिक करके, तो हमारे ब्राउजर के अंदर ये इमेज लोड हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें पता चला कि कौन सी इमेज लोड होगी। और मैं यहाँ पर बताऊँगा एक ऑल्ट कि ऑल्टरनेट टेक्स्ट क्या है। गलती से अगर मेरी इमेज लोड नहीं हो पाती है तो यूज़र को क्या दिखना चाहिए, या फिर कई बार ब्राउजर्स आपकी इमेजेस को नहीं दिखा रहे होते हैं, यूज़र ने ऑप्ट कर रखा होता है कि इमेजेस मेरे ऊपर लोड मत करो मेरे वेबसाइट पर, बिकॉज मेरे पास बैंडविड्थ की कमी है, या फिर कुछ भी रीजंस हो सकते हैं। कई बार विजुअली इंपेयर्ड लोगों के ब्राउजर्स के अंदर इमेजेस नहीं दिखती, उनके वहाँ पे ऑल टेक्स्ट ही प्ले हो रहा होता है। तो यहाँ पर हम बताएंगे कि this is an image of blocks of chain in a blockchain, और इसको अब मैं करूँगा सेव, और यहाँ पर आके हम इसे करेंगे रिलोड। तो यहाँ पर हमारी इमेज डिस्प्ले हो रही है। देख रहे हो कितना आसान था एक इमेज को दिखाना। लेकिन आप लोग यहाँ पर देख रहे हो हमारी इमेज जो है वो नीचे लोड हो रही है, जबकि ब्लॉकचेन वेबसाइट के अंदर इमेज जो है वो राइट साइड में लोड हो रही है और टेक्स्ट इसके लेफ्ट साइड में दिख रहा है। इसके अलावा कुछ कुछ बाउंड्री भी आ रही है, नीचे चीज़ें लिखी हुई हैं, ये बड़ा सुंदर लग रहा है। हमारा वाला इतना सुंदर क्यों नहीं लग रहा? तो ये सारा सारा कमाल यहाँ पर CSS का है, ठीक है। CSS जब हम पढ़ेंगे तो उसके अंदर हम देखेंगे किस तरीके से आप लोग इमेजेस को अलाइन कर सकते हो, फ्लोट करा सकते हो लेफ्ट राइट कहीं भी, बॉर्डर वगैरह लगा सकते हो। हमारी HTML के अंदर ना ये सारा सपोर्ट है नहीं। HTML 4.0 से पहले एक सपोर्ट था अलाइन का भी, कि आप लोग अपनी इमेज को अलाइन कर सकते हो यहाँ पर राइट साइड में, लेकिन उसके बाद अलाइन एट्रीब्यूट को डेप्रिकेट कर दिया गया है। मैं भी आपको अलाइन एट्रीब्यूट दिखा दूंगा, उसकी हेल्प से आप लोगों की इमेज जो है वो राइट साइड में आ जाएगी, लेकिन वो डेप्रिकेट कर दिया गया है। डेप्रिकेट का मतलब कि कभी भी उसका सपोर्ट जा सकता है HTML में से, तो उसको रिकमेंड नहीं किया जाता है। अब रिकमेंड किया जाता है कि आप लोग CSS का यूज़ करो और अपनी इमेज को फ्लोट कराओ राइट साइड में। लेकिन इमेज तो हमें यहाँ पर दिख ही रही है, और ऑल टेक्स्ट कहाँ पर है, जो हमने ऑल टेक्स्ट लिखा था वो कहीं दिख नहीं रहा है। तो वो यार तब दिखता है जब आपकी इमेज रिलोड नहीं हो पाते किसी भी रीज़न की वजह से। हो सकता है जब भी इमेज लोड हो रही हो तभी आपका इंटरनेट एक्सेस बंद हो गया हो, या फिर यूआरएल ही आपने गड़बड़ डाल रखा हो, फॉर एग्जांपल अगर मैं इस यूआरएल के अंदर से कुछ कुछ चीज़ें हटा दूँ, फॉर एग्जांपल मैंने ये चीज़ हटा दी सपोज करो, ठीक है, तो ये यूआरएल तो एकदम नल एंड वॉइड हो गया। इसको अगर हम यहाँ पर रिलोड करेंगे तो यहाँ पर हमारी इमेज तो लोड नहीं हो सकती क्योंकि वो यूआरएल कहीं भी पॉइंट नहीं कर रहा है, लेकिन यहाँ पर हमारा ऑल टेक्स्ट डिस्प्ले हो रहा है। This is an image of blocks of chain in a blockchain, जो हमने लिखा था वहाँ पर। सो that अगर आपकी इमेज भी लोड नहीं होती तब भी यूजर को समझ में आ जाए कि यहाँ पर ये बंदा क्या दिखाना चाहता था। इसको वापस ठीक कर देते हैं, कमांड सेट, और अब वापस रिलोड करेंगे तो अब हमारे यहाँ पर इमेज शो हो जाएगी। अब बाकी बचे हुए एट्रीब्यूट्स की भी बात करते हैं। हमारे पास विड्थ एंड हाइट, ये दो एट्रीब्यूट भी होते हैं, इनको देख लेते हैं। तो विड्थ एट्रीब्यूट को आप यहाँ पर लिख सकते हो सोर्स से पहले विड्थ, और इसके अंदर आप लोग कुछ भी नंबर डाल सकते हो। सपोज करो 300, तो इसका मतलब है ब्राउजर समझ रहा है कि इसको 300 पिक्सल की इमेज दिखानी है। सिर्फ 300 लिखना है हमें, यहाँ पर पी एक्स वगैरह लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप 300 लिखोगे तो भी हमारा ब्राउजर समझ जाएगा। इसको हम रिलोड करते हैं तो हमारी विड्थ जो है वो 300 पिक्सल की हो चुकी है। लेकिन ये 300 पिक्सल की है, ये हमें पता कैसे चल रहा है, मुझे कैसे पता ये 300 पिक्सल की है? तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, इसको इंस्पेक्ट करूँगा। इंस्पेक्ट करने के लिए मैं राइट क्लिक करूँगा इस इमेज के ऊपर और यहाँ पर मैं इंस्पेक्ट पर क्लिक करूँगा, राइट, इस इंस्पेक्ट पर क्लिक कर सकते हो आप। इससे क्या होगा, हमारा इंस्पेक्ट टूल ओपन हो जाएगा। ये हमारा राइट साइड में इंस्पेक्ट टूल होता है। इसकी हेल्प से आप लोग किसी भी वेबसाइट को इंस्पेक्ट कर सकते हो। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताया था इंस्पेक्ट टूल कैसे काम करता है। आई थिंक इससे पहले मैंने आपको नहीं बताया है, तो this is a very good opportunity to learn about the inspect tool as well. तो इसमें होता क्या है ना, आप लोगों को पूरी की पूरी वेबसाइट के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाती है यहाँ पर कि आपकी वेबसाइट के अंदर कौन कौन से टैग्स डले हुए हैं, उनके अंदर कितनी स्टाइलिंग हो रखी है, वो यहाँ पर नीचे आ रहा होता है। अगर आप लोग यहाँ पर क्लिक करो ना इस वाले बटन पर, तो आप लोग किसी भी एलिमेंट को चूज़ कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैंने इस इमेज एलिमेंट को चूज़ कर लिया है, इस पर मैं क्लिक करूँगा तो मेरा यहाँ पर इमेज एलिमेंट हाईलाइट हो गया। यहाँ पर देख रहे हो इसकी विड्थ 300 है, यहाँ पर हमारा ये यूआरएल है जो हमें पूरा का पूरा दिख रहा है। इस यूआरएल के बारे में इंफॉर्मेशन भी मिल रही है कि इसका साइज़ कितना था, 12.8 केबी का साइज़ था और ये वाला यूआरएल इसने फैच किया था। हमें चेक करना है कि इमेज सच्ची में 300 पिक्सल की है या नहीं है, तो उसके लिए आप नीचे आके देख सकते हो कि यहाँ पर बीच में लिखा हुआ है 300 मल्टीप्लाई बाय 127.758। इसका मतलब ये इमेज एक्चुअली में 300 पिक्सल वाइड है और 127.758 इतना पिक्सल इसकी हाइट है। तो विड्थ हो गई 300 पिक्सल और ये आ गई इसकी हाइट। तो ये हाइट कहाँ से है इसकी, 127.758, ये हाइट कैसे आई? तो बेसिकली हुआ क्या है, इमेज का जो एक्चुअल एस्पेक्ट रेशियो था विच वाज 580 बाय 247, वही मेंटेन करने का ट्राई किया गया। तो ये आप लोग मैथमेटिकली कैलकुलेट कर सकते हो कैसे, बेसिकली 300 मल्टीप्लाई बाय 247 डिवाइड बाय 580, ये वैल्यू आपकी 128 के बराबर आएगी। तो इससे कंप्यूटर ने, ब्राउजर ने अपने आप ही इसकी हाइट कैलकुलेट कर ली, सो दैट आपको इमेज जो है वो स्क्विश ना दिखे। अगर आप यहाँ पर इसका हाइट भी डिफाइन कर दोगे ना, सपोज करो मैंने कोड में आके यहाँ पे हाइट डिफाइन कर दी, height equals to let's say 100, तो कोट्स में लिखेंगे 100 और यहाँ पर इसे रिलोड करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हो आपकी इमेज जो है वो थोड़ी स्क्विश हो गई है। वहीं पर अगर हम इसकी विड्थ को थोड़ी बढ़ा दें, सपोज करो विड्थ अगर हम कर दें 600 और इसको हम सेव करें, तो यहाँ पर आपकी विड्थ तो 600 पिक्सल है लेकिन हाइट सिर्फ 100 पिक्सल है। तो इसी वजह से इमेज जो है वो स्क्विश हो गई है। यहाँ पर देख लो साइज जो है 600 बाय 100 पिक्सल। तो ऐसा ना हो, इसके लिए हम क्या करेंगे, सिर्फ एक बार में या तो विड्थ डिफाइन करेंगे या हाइट डिफाइन करेंगे, बाकी दूसरी बची हुई चीज़ को हम अपने आप ही कैलकुलेट हो जाने दिया करेंगे। तो सपोज करो अगर आपको चाहिए कि हाइट इसकी रहे 300 पिक्सल और विड्थ अपने आप कैलकुलेट कर लो। तो आप यहाँ से विड्थ हटा दोगे सो दैट आपकी इमेज का एस्पेक्ट रेशियो मेंटेन रहे। तो अब हमारी इमेज की हाइट तो हो गई है 300 पिक्सल, जैसा आप यहाँ पर देख सकते हो, लेकिन विड्थ अपने आप कैलकुलेट कर ली गई है 704। अगर यहाँ पर हम अपनी इसकी विड्थ को डिफाइन कर देंगे 300 पिक्सल, तो हाइट अपने आप कैलकुलेट कर ली जाएगी और हाइट होगी इसकी 127, ठीक है। तो ये हमें समझ में आ गया होगा विड्थ और हाइट का फंडा। अच्छा, एक और चीज़ मैं यहाँ पर साइड नोट में मेंशन करना चाहता हूँ कि अगर आप लोगों को ये कंसोल समझ में नहीं आ रहा ना कि कैसे यूज़ हो रहा है, तो पहले तो मैं कहूँगा कि इसको जाकर ट्राई करो, ठीक है। देखो क्या हो रहा है इसके अंदर, चीज़ें किस किस टाइप की दिख रही हैं आपको। बाकी इस कंसोल को हम पूरा का पूरा इस कोर्स के दौरान अच्छे से घुस चुके होंगे इसके अंदर, ठीक है। हर एक टैब में घुस चुके होंगे और हर एक चीज़ को समझ चुके होंगे किस तरीके से हर चीज़ काम कर रही है। तो डोंट वरी, धीरे धीरे करके चीज़ें आपके सामने अनफोल्ड होती रहेंगी। बस मैं नहीं चाहता अभी से कि अभी से आप बहुत सारी चीज़ें देख के ओवरवेलम हो जाओ, राइट। तो धीरे धीरे करके हम सारी सारी चीज़ें समझेंगे इस कंसोल के अंदर भी। अब एक काम करते हैं, इस इमेज को ना राइट अलाइन करने का ट्राई करते हैं। उसके लिए हम एक डेप्रिकेटेड एट्रीब्यूट का यूज़ करेंगे विच इज़ अलाइन. वो होता है हमारा अलाइन, ठीक है, ए एल I G N. अच्छा, एक और चीज़, आप इसको नीचे वाली लाइन में डाल दोगे तो भी फर्क नहीं पड़ेगा, इस तरीके से नीचे वाली लाइन में डाल दो तो अलाइन इक्वल्स टू अगर मैं कर दूंगा राइट और इसको मैं करूँगा सेव और यहाँ पर अगर मैं करूँगा रिलोड, तो यहाँ पर देख रहे हो आपकी इमेज जो है वो राइट साइड में आ गई है। इसको मैं हटाता हूँ यहाँ से, इमेज यहाँ पर राइट साइड में आ गई है। और अगर आपको इमेज यहाँ पर चाहिए, इस पैराग्राफ के बाद में चाहिए, तो इसके लिए आपको करना क्या है, इस इमेज को यहाँ से हटा के यहाँ से कट करना है और इसको लगा देना है अपने इस वाले पैराग्राफ के ऊपर। तो अब यहाँ पर हमारा हुआ क्या, ये इमेज हो जाएगी राइट अलाइन और इसके नीचे जो भी टेक्स्ट था वो अपने आप ही लेफ्ट इसके ओवर ओवरफ्लो हो जाएगा, ठीक है, लेफ्ट साइड में फ्लो हो जाएगा। तो हमारी इमेज जो है वो राइट साइड अलाइन हो चुकी है और टेक्स्ट इसके नीचे जो भी था वो सारा का सारा इसके लेफ्ट साइड में फ्लो हो चुका है। Image right align, text left side में फ्लो। अगर मैं इमेज का अलाइन कर दूंगा लेफ्ट, इमेज अलाइन अगर मैं लेफ्ट कर दूंगा तो इमेज हमारी लेफ्ट अलाइन हो जाएगी और इसके बाद वाला जो टेक्स्ट था, इसके नीचे जितना भी टेक्स्ट था वो राइट साइड में फ्लो हो जाएगा। लेकिन आप एक चीज़ और नोटिस कर रहे होगे कि इस अलाइन के ऊपर रेड रेड आ रहा है और इसके ऊपर मैं हवर कर रहा हूँ ना तो एमडीएन का सपोर्ट भी नहीं आ रहा। जैसे इमेज के ऊपर हवर करते हैं तो एमडीएन का रेफरेंस आता है, राइट, मॉजुलर डेवलपर नेटवर्क। वैसे अलाइन के ऊपर हवर करने पर नहीं आ रहा। वहीं पर अगर मैं विड्थ पे करता हूँ, सोर्स पे करता हूँ, तो यहाँ पर सारी की सारी चीज़ें आ रही हैं। वो इसलिए है क्योंकि अलाइन को डेप्रिकेट कर दिया गया है। Align is no longer supported and it is discouraged to use align any more. तो अलाइन को यूज़ ना करके हमारे पास CSS के अंदर प्रॉपर्टी होती है, जैसे अगर मैं आपको बताना चाहूँ, हमारे पास स्टाइल एट्रीब्यूट होता है, इसके अंदर हम फ्लोट कर सकते हैं इसको राइट साइड। तो ये अगर समझ में नहीं आ रहा तो डोंट वरी, ये पूरा का पूरा CSS के अंदर हम समझ रहे होंगे फ्लोट राइट, इसकी हेल्प से आपकी इमेज जो है वो राइट साइड फ्लोट कर जाएगी। और ये भी बिल्कुल वही बिहेवियर है, बस यहाँ पर ये चीज़ रिकमेंडेड प्रैक्टिस हो गई है अब, ठीक है। तो इसको मैं हटा देता हूँ कन्फ्यूजन रिमूव करने के लिए, और इसको अगर हम रिलोड करेंगे तो हमें यहाँ पर हमारी इमेज दिख रही है।
CSS के पास और भी कूल कूल प्रॉपर्टीज़ होती हैं फ्लोट के अलावा, वो सब हम समझ रहे होंगे जब CSS की बात कर रहे होंगे, तो डोंट वरी, ये सब चीज़ें आएंगी। जैसे HTML खत्म होता है हम CSS मूव करेंगे, वहाँ पर आप इमेज के अंदर बहुत सारी मैनिपुलेशन करना सीख रहे होगे, जिससे कि आप अपने हिसाब से कस्टमाइज्ड वेबसाइट बना सको। तो अभी तक हम देख चुके हैं अपनी इमेज के अंदर विड्थ को, हाइट को, सोर्स को और अल्ट को, ठीक है, विड्थ, सोर्स, ऑल्ट और इसके अलावा हाइट, ये सारे सारे एट्रीब्यूट देख सकते हैं। इन सभी को आप चाहो तो अलग अलग लाइन में लिख सकते हो, जिससे कि रीडेबिलिटी बढ़ सके और इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला। जब तक कि आपके इमेज का टैग ओपन यहाँ पर हो रहा है, क्लोज यहाँ पर हो रहा है, तो इसके अंदर जो भी चीज़ें होंगी वो सारी सारी इस, इस इमेज के लिए होंगी। तो आप डिफरेंट डिफरेंट लाइन के अंदर इन सबको लिख सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इससे आपकी रीडेबिलिटी ही इंप्रूव होगी। अब यहाँ पर आप देख रहे हो सोर्स जो है वो एक्चुअली एक इंटरनेट का यूआरएल है। सपोज करो आप चाहते हो इंटरनेट के यूआरएल के ऊपर भरोसा नहीं करना चाहते, हो सकता है किसी दिन विकीमीडिया ऑर्ग ये यूआरएल बंद हो जाए, हो सकता है ये इमेज को यहाँ से हटा दे कंटेनर में से, राइट, कुछ भी हो सकता है। आपको इस वेबसाइट के ऊपर भरोसा नहीं है, तो आप चाहते हो कि मेरी खुद की वेबसाइट, मेरी खुद की इमेज हो जो कि लोड हो सके, राइट, मुझे किसी और यूआरएल पर भरोसा नहीं है, तो उसके लिए आप यहाँ पर अपनी खुद की इमेज को भी लोड कर सकते हो। उसके लिए लेकिन आपको अपनी इमेज को यहाँ पर लेकर आना पड़ेगा अपने फोल्डर के अंदर। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, अपने इस फोल्डर को ओपन करूँगा, इसके लिए मैं राइट क्लिक करूँगा, रिवील इन फाइंडर, इससे मेरा फोल्डर यहाँ पर दिख जाएगा कि यहाँ कहाँ पर मेरा प्रोजेक्ट स्टोर हो रखा है। तो इस जगह पे मुझे अपनी इमेज को लेके आना है, तो कोई भी इमेज लो और यहाँ पर लेके आ जाओ। मैं अपनी एक इमेज लेके आता हूँ। तो मैंने एक इमेज को कॉपी कर लिया है, इस इमेज को मैं यहाँ पे कर दूंगा पेस्ट। इस इमेज का मैं नाम चेंज कर देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल थंबनेल 4, और इस इमेज को उठा के मैं डाल देता हूँ अपने मेन फोल्डर के अंदर, थंबनेल 4 वेबसाइट के अंदर। तो यहाँ पर ये आ गया। अगर हम इसे यहाँ पर देखेंगे तो हमारे माई वेबसाइट के अंदर थंबनेल फोर डॉट पी एन जी ये दिख रहा है आपको, राइट। इसके ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये दिख जाएगी, ये हमारी इमेज है, ये हमारा थंबनेल है। ये थंबनेल मैं दिखाना चाहता हूँ अपनी वेबसाइट के अंदर, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, सोर्स इक्वल्स टू और इस इमेज का जो पाथ है वो डालूंगा। ये इमेज का रिलेटिव पाथ क्या है, तो index dot H T M L के रिलेटिवली ये इमेज किस पोजीशन में प्रेजेंट है। तो अगर आप देखोगे तो index dot H T M L कहाँ प्रेजेंट है, इसका हवर करने पर दिख रहा है पूरा का पूरा path, document, projects, web development, projects, my coding website slash index dot H T M L. वहीं पर थंबनेल जो है वो भी इसी फोल्डर के अंदर प्रेजेंट है। तो इसको एक्सेस करने के लिए मैं लिख सकता हूँ सीधा thumbnail four dot P N G, right, और इससे मेरी यहाँ पर ये इमेज लोड हो जाएगी। अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ आपको कमांड are, तो देख रहे हो अब मेरी यहाँ पर एक्चुअल इमेज लोड हो रही है जो मैं दिखाना चाहता था। और अगर विकी वाली इमेज अगर सपोज करो किसी दिन लॉस्ट भी हो जाए तो भी मेरी वाली इमेज तो मेरी वेबसाइट के अंदर हमेशा ही रहेगी, राइट। तो ये इमेज पूरे टाइम दिखती रहेगी। जब आप इस वेबसाइट को कहीं पर डिप्लॉय भी कर दोगे तो उसके साथ आप अपनी इस इमेज को भी वहाँ पर डिप्लॉय कर रहे होगे तो ये इमेज वहाँ पर आपको ईजिली एक्सेसिबल रहेगी, ये इमेज कहीं खोने वाली नहीं है। लेकिन एक और रिकमेंडेड प्रैक्टिस होती है कि आप लोग अपनी सारी की सारी इमेजेस को, जितनी भी वेबसाइट के अंदर इमेजेस हैं उनको किसी एक फोल्डर में डालो। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक फोल्डर बनाता हूँ इमेजेस नाम का, इमेजेस, और इस फोल्डर के अंदर मैं इसको उठा के मूव कर देता हूँ, मूव। तो अब अगर मैं यहाँ पर रिलोड करूँगा तो आप देखोगे कि मेरी इमेज नहीं दिख रही है यहाँ पर, क्योंकि इमेज का पाथ खो चुका है, इसकी जगह पे आ रहा है ऑल टेक्स्ट। तो ये इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पर एक्चुअली इमेज प्रेजेंट नहीं है, इमेज हमारी दूसरे फोल्डर के अंदर है। तो मुझे पूरा का पूरा पाथ बताना पड़ेगा कि ये फोल्डर कहाँ पर है। उसके लिए मैं आऊँगा अपने कोड के अंदर और इस सोर्स के अंदर लगाऊंगा मैं Images slash thumbnail four dot P N G, ठीक है। तो मुझे बताना पड़ा कि जिस फोल्डर के अंदर मेरी index dot H T M L है उस फोल्डर के अंदर ढूंढो इस इमेज नाम के फोल्डर को और उस इमेज नाम के फोल्डर के अंदर ढूंढो इस पी एन जी को। अगर मिल गई तो इसको यहाँ पर लोड कर दो। अब इसे हम रिलोड करेंगे तो यहाँ पर उसे इमेज का पूरा का पूरा पाथ मिल रहा है, तो इसलिए इसको रिलोड कर पा रहा है। अब आपको अपनी websites के अंदर इमेजेस दिखाने में I don't think कोई प्रॉब्लम होगी। इमेजेस को दिखाने के लिए यही सारे के सारे टैग्स की जरूरत होती है, इमेज टैग और ये सारे एट्रीब्यूट्स। इससे आप लोगों की इमेजेस कोई भी किसी भी तरीके की शो हो सकती है। लेकिन ये होता है आपका बहुत ही बेसिक स्टफ। अब हम समझेंगे रिस्पॉन्सिव इमेजेस के बारे में कि किस तरीके से आप लोग डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप की इमेजेस लोड कर सकते हो।